नमस्कार, मैं हूं देवेंद्र, आप देख रहे हैं पंजाब केसरी टीवी चंडीगढ़। किसान लगातार आंदोलन कर रहे हैं। कुंडली बॉर्डर पर, टिकरी बॉर्डर पर लगातार तीन कृषि कानूनों के विरोध में कानूनों को वापस लेने की मांग लेकर विरोध कर रहे हैं और इस पर लगातार बातचीत के कई दौर हो चुके हैं। किसानों को उम्मीद है कि सरकार उनकी बात मानेगी और जो कानून है वो वापस लिए जाएंगे। इस आंदोलन पर और किसानों की मांग पर बात करेंगे। मेरे साथ हैं हरियाणा के भाजपा के कोसली से विधायक लक्ष्मण सिंह यादव। आइए उनसे बात करते हैं। यादव साहब, जिस तरीके से किसान लगातार आंदोलन कर रहे हैं और उपवास भी अब उन्होंने शुरू कर दिया है, किस तरीके से देखते हैं आप किसानों की मांगों को?
देखिए, हमारी सरकार, प्रदेश की और केंद्र की सरकार जो है वो किसानों के पक्ष में है और किसानों को भला करना चाहती है, क्योंकि मोदी जी ने आज से दो साल तीन साल पहले ही कह दिया था कि भाई हमने 2022 में किसानों की आय को डबल करना है। उसी के निमित्त ये जो तीनों कानून लेके आए हैं। और लेकिन कुछ किसान आंदोलनों को इनमें कुछ खामियां नज़र आ रही थी, उसका निरंतर हमारी सरकार ने उन खामियों को दूर करने के लिए कई दौर की बैठकें भी रखी और उसके बावजूद भी हमने लिखित में उन किसानों को जो संदेश भेजा था कि कहाँ कहाँ दिक्कत इनमें आ रही है, आप उनको बताइए और सरकार उन चीज़ों को दूर करेगी। लेकिन उनका हमारा लिखित में जो भेजा गया पत्र था उसका कोई जवाब मैं समझता हूँ नहीं आया, जबकि दुनिया के बड़ी बड़ी समस्याएं बातचीत से ही हल होती हैं और वो किसानों को भी सोचना चाहिए और हमारी सरकार तो तैयार है ही।
जिस तरीके से आप कह रहे हैं कि आपकी सरकार तैयार है, लेकिन किसानों की मांग एक है कि जो तीन कृषि कानून है वो काले कानून बताकर कह रहे हैं कि इनको वापस लो, किस तरीके से देखते हैं आप?
देखिए, किसी चीज़ को भी काले कानून कह देना ये एक मुहावरा सा है, लेकिन मुझे ये लगता है इन तीनों कानूनों में अगर इससे पहले बिना कानून बनाए अगर किसान सही हो जाता, उनको आर्थिक आज़ादी मिल जाती या उनकी इनकम बढ़ जाती तो दिक्कत ही कहाँ थी। वो तो सत्तर साल से आ ही रहा था। अभी तीन कानून इसलिए ले आए हैं कि भाई किसान को पूरी तरह से आज़ादी मिले, अपनी फसल बेचने की, अपना कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की, अपना कानूनन तरीके से अपना हक मांगने की। तो मैं ये समझता हूँ इसमें कोई भी किसान को दिक्कत नहीं आ रही है, लेकिन उसके बावजूद भी किसान अगर कोई बात को लेके परेशान है तो अपनी बात सरकार को बताए।
आप कह रहे हैं कि किसान किस तरीके की दिक्कत नहीं आ रही है, तीनों कानून जो हैं किसान के हितैषी भी आप बता रहे हैं, किसानों को ये बात क्यों समझ नहीं आ रही? क्या आप लोग समझा नहीं पा रहे हैं किसानों को?
कई बार देसी कहावत है, वो मैं कहना नहीं चाहूँगा, क्योंकि ये अब बहुत सारे किसान हैं, लेकिन किसानों के कंधों पे बंदूक रख के अब कुछ चीज़ें और चल पड़ी हैं, इसलिए नहीं तो किसान तो एमएसपी का रिटर्न गारंटी लेके ही करने वाला था। लेकिन आज क्या कारण होगा, हम सब लोगों ने मिलके उन कारणों को ढूंढना पड़ेगा। अगर आज क्या कारण है कि भाई तीनों अध्यादेश वापस जब तक नहीं होंगे तब तक हम उठेंगे नहीं, तो ये कहीं ना कहीं ज़रूर राजनीतिकरण हो रहा है। और इसके पीछे आपने देखा कितनी ही वीडियो वायरल हो रही हैं, दुनिया भर की वीडियो वायरल हुई है, जिनमें पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी हैं, हिंदुस्तान मुर्दाबाद के नारे भी हैं, खालिस्तान जिंदाबाद के नारे हैं। तो उनसे लगता है टुकड़े टुकड़े गैंग है उसमें है। तो अब मुझे लगता है कि अब ये किसान आंदोलन नहीं रह गया, ये सरकार के खिलाफ आंदोलन बन गया। उस तरह के लोगों ने इस तरह का करा है। किसान के साथ तो सरकार खड़ी है, किसानों का कभी नुकसान नहीं होने दिया जाएगा।
किसानों को इस बात का विश्वास नहीं हो रहा।
विश्वास तो अब होने नहीं दे रहे। अब तो आपने पता है कि दूसरी शक्तियों के हाथ में ये आंदोलन आ गया, इसलिए वो विश्वास क्यों होने देंगे।
और जिस तरीके से ये आंदोलन लगातार चला है, पहले आप लोग कह रहे थे कि कांग्रेस प्रायोजित ये कार्यक्रम है, आप लोग ये मान बैठे हो कि कांग्रेस इतनी मजबूत हो गई है कि इतना बड़ा जो आंदोलन है उसको चला ले?
नहीं, मैं तो कांग्रेस की बात ही उसके साथ साथ और भी बातें कर रहा हूँ। मैंने अभी अभी बताया ना, टुकड़े टुकड़े गैंग भी आ गई, जो देश को तोड़ने वाली शक्तियां थी वो इसके साथ जुड़ी हुई है।
एक लगातार आंदोलन जो किसान वहाँ पर कर रहे हैं और हरियाणा में भी अलग अलग जगहों पर इस बात की मांग उठ रही है कि जो सह, सहभागी पार्टी है जजपा, उसके उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला, वो लंबे वक्त तक कुछ उन्होंने बयान नहीं दिया, वो कहाँ है? एक तो ये चल रहा था, दूसरा ये उनकी इच्छा है कि सरकार से दूर हो जाए। आप किस तरीके से देखते हैं?
नहीं, गठबंधन हमारा मजबूत है, किसी तरह का कोई किसी तरह का खतरा नहीं है, क्योंकि और बयान पूरा परिवार उनका दे ही रहा था। मैंने भी ये सुना था कि वो कहीं बाहर चले गए थे, लेकिन अब आ गए हैं और बेखूबी अपनी बात रख रहे हैं। आपने देखा जो उनके जेजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं अजय चौटाला जी का भी निरंतर बयान आता रहा, पब्लिक में रहे। उनके छोटे भाई दिग्विजय हैं, वो भी निरंतर पब्लिक में जाते रहे, उन्हीं की बात करते रहे। तो ऐसा कुछ नहीं है, ये तो थोड़ा सा ये है कि राजनीति में इस तरह के लाछन लगते रहते हैं।
और कितना वक्त मानते हैं, कितने आप देखते हैं कि ये आंदोलन खत्म हो जाएगा और किसानों को जो आप अपनी बात है वो मनवा पाएंगे?
देखिए, ये तो अब हमारी केंद्र सरकार उसमें लगी हुई है और हमारी प्रदेश सरकार भी उसमें लगी हुई है। अगर ये जितनी जल्दी आंदोलन ख़त्म हो जाए उतना ही अच्छा है। और उस हमारी तरफ से तो प्रयास है, लेकिन प्रयास अगर दोनों तरफ से होंगे तो मैं समझता हूँ ये जल्दी ख़त्म हो जाएगा।
अच्छा, एक चीज़ मैं आपसे जानना चाहूँगा, आप किसानों का समर्थन करते हैं, किसानों के समर्थन में हैं?
देखिए, किसान के तो बेटे हैं ही हम, किसानी को जानते हैं, किसानों के समर्थन के लिए तो ये कानून लाए थे, किसानों की आय अधिक हो उसके लिए तो ये कानून लाए थे, और अगर हम समर्थन नहीं करते तो इस तरह कानून लाने की ज़रूरत कहाँ पड़ गई थी? क्योंकि हमें पता है सत्तर साल से किसान की दुर्दशा ठीक नहीं हुई, आज हम उनको ठीक करना चाह रहे हैं। क्योंकि आपने देखा अगर हमारी छः साल की सरकार में एमएसपी साठ से और सौ गुना बढ़ा है। आपने देखा मेरे यहाँ बाजरे की कीमत जब हम आए थे, हमारी सरकार तो ग्यारह सौ रुपये थी, आज इक्कीस सौ पचास एम एस पी के ऊपर हमने खरीदा है। इसी तरह से सरसों की थी, इसी तरह से गेहूं की थी, इसी तरह से कपास की थी। तो आज आप देखेंगे कि हमने इस छः साल में एमएसपी साठ से सौ परसेंट बढ़ाया है। तो ये आय बढ़ाने का ही रास्ता था, लेकिन उसके बावजूद भी हमारी सरकार ने सोचा कि भाई किसान की आय हर एंगल से बढ़े, फ्लोरिकल्चर, हॉर्टिकल्चर, पशुपालन, अना अन्न के, के रास्ते से, तो सारे रास्ते खुले करने के बाद भी हम ये चाह रहे थे कि भाई किसान की आय डबल हो, उसी पे निमित्त हमने ये कानून लाए थे। और आज मुझे लगता है कि ऐसा कोई इस कानून में अड़चन नहीं है। ये तो ठीक है कि किसान के कंधों पे बंदूक रख के कुछ लोग चला रहे हैं इस आंदोलन को।
तो हरियाणा के कोसली के भाजपा के विधायक लक्ष्मण सिंह यादव मेरे साथ थे और उन्होंने किसान आंदोलन को लेकर, किसानों के मुद्दे को लेकर, तीन कृषि कानूनों को लेकर मेरे साथ बात की। मैं हूं देवेंद्र, कैमरा के पीछे मेरे सहयोगी सूरज राजपूत। नमस्कार।